आप सब्सक्राइब करने वाले हैं कोशिकांगों पे किससे पहले हमने बताया था कि कौशिका के इंदर कौण कौण से कोशिकांग पाए जाते हैं है कि साथ हमने से वाल पे किया था और आज हम पूसर करने वाले इसके साथ साथ अब आपको डेली नोड पर यह तियार रखिएगा क्योंकि वही आपके examने काम आएगा और साथ ही साथ लिखने के साथ साथ आप उसको learn भी करते रहेगा पढ़ाय भी उसी करते रहेगा मेंस्तियारी भी करते रहेगा यह भूद ही जुरूरी है आपके लिए क्योंकि ऐसे समय में आप हैं जब आप face to face तो नहीं study कर पा रहे है आपके हित को ध्यान में रखते हुए ऐसा कारे किया जा रहा है तो इसमें आप आपका भी सहयोग आपके अभावकों का भी सहयोग अभेक्षित है तो आप लोग नोटस भी त्यार करते रहेगा पढ़ाई के साथ साथ इसके साथ साथ कुछ होमवर्क्स भी आपको अबलेबल करा जाएंगे तो इस होमवर्क को भी कंप्लीट करते रहेगा और जैसे कुछ इश्टेंट ने अभी उससे कहा कि तीन ही दिन पढ़ाया जा रहा ह क्लासे चल रहे हैं इसमें परिशान होने की जूरत नहीं है कुछ इस ने कहा सब्सक्राइबल कराएं तो मैं आपके समझ सकता हूं आपके लिए नूर्स बिल्कुल आज से अविलेबल रहेगा और आपको नूर्स भी त्यार करते रहेगा तो चलिए बहुत ज़्यदा बात इस जानने कोसिस करते हैं इसके बाद और आगे हम बढ़ेंगे यह जो आप देक रहेक हैं यह कुछ मॉडल दिए गाएं सेंवें के इसके बारे में हम शुदी करेंगे लेकिन उससे पहले हुक्या है उसको जान लेते हैं तो देखिए जो सेल मेंब्रेन होता है यह सब है को सभी कोशिकाओं में पहाए जाता है यहां सभी सभी कोशिकाओं में जीव द्रब्य के चारो और विभेदी पारगम्य विभेदी पारगम्य विद्धुत आवेशित चैनात्मक जिल्ली है जो मुख्यता है प्रोटीन यों वसा से बनी होती है इसे सी क्रेमर वा नगेली इन्होंने इसे कोशिका कला का नाम दिया था और लोग ने लोग जी उद्र बेकला कहा था इसमें होता है कि इसमें दोस्था घंड प्रोटीन परतों के बीच वसा का इसतर पैया जाता है प्रोटीन परते हैं 20 से 25 सिंगे श्राम मोटी होती है वसा इसतर की मोटा ही